नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज पड़ताल दुनिया भर में हम आप पे चर्चा करेंगे, आपके साथ मिलकर देखेंगे, टटोलेंगे कि पिछले 11 महीने से यूक्रेन की धरती पे जो युद्ध चल रहा है, आज उसमें कौन देश कहाँ है, क्या एक गुणात्मक परिवर्तन होने जा रहा है इस युद्ध में, यानी और युद्ध विभीषिका बढ़ेगी क्या? और इसी के साथ साथ दूसरा मुद्दा होगा पेरू, लातिन अमेरिका का एक देश पेरू, जहां पर सत्ता तब्दीली हुई थी और आज वहां पर गोलियां चल रही हैं। आखिर क्यों? आइए इस पर बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज हम आपसे बात करेंगे यूक्रेन में जो युद्ध चल रहा है, जिसको 11 महीने पूरे हो गए हैं, फरवरी में पूरा एक साल हो जाएगा। आज अगर हम देखें तो युद्ध कहाँ खड़ा है, किस तरह से युद्ध चल रहा है, किनके बीच में क्या स्थिति है, और अगर मैप के जरिए अगर आप हमें बता पाएं तो दर्शकों को भी पता चलेगा कि युद्ध में जो संघर्ष है, जो कुछ इलाके जिनके बारे में बातचीत हम पिछले एक साल से कर रहे हैं, वहां पर क्या स्थिति है रूस की, यूक्रेन की और नेटो की शक्तियों की।
नेटो की इसमें थोड़ा सा छोड़ देते हैं कि लड़ाई जो चल रही है, रूस के सेनाओं, डोनबास रीजन के जो लोग हैं, उनकी अपनी मिलिशिया है, उनकी भी अपने एक हिसाब से आर्म फोर्सेस है, और यूक्रेन के बीच ये लड़ाई चल रही है। तो लड़ाई में हम ज़्यादा इसकी बयान इसीलिए नहीं करते क्योंकि ये चलता रहेगा, जल्दी ख़त्म होने वाला दिखता नहीं है। तो ये लड़ाई दोनों पक्ष इसीलिए चला पाएंगे कि एक और आपने जो कहा इसके पीछे नेटो की शक्ति है, तो वो इसीलिए यूक्रेन युद्ध को चला पा रही। और इस पर कोई दो राय नहीं कि फाइनेंशियल सैंक्शन से लेकर जिस तरह के इकोनॉमिक हमले रूस पे हुए हैं उसका कोई फल नहीं निकला, रूस भी इसको चलाने में कामयाब है। तो ये तो मोटी पिक्चर रही।
जी,
युद्ध में लाइन कहाँ बदलती है, क्या होती है, इस पे हम इसीलिए जाना नहीं चाहते हैं ख़ास तौर से, क्योंकि इस पे हमारी कोई अलग कोई क्या कहते हैं स्पेशलिटी नहीं है,
मतलब हम अपने आप से, हाँ, अपने आप से उसकी तफ्तीश या इन्वेस्टिगेट करने की स्थिति में नहीं होते।
स्थिति में नहीं है। और हम ना कि उसकी मिलिट्री एक्सपर्ट अपने आप को किसी तरह मानते हैं, क्योंकि आजकल तो बहुत सारे मिलिट्री एक्सपर्ट बन जाते हैं यूट्यूब से लेकर अखबारों में।
हम्म,
और ये भी है कि यहाँ पर बड़े पैमाने पे मिलिट्री ऑफिसर्स को मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स अमेरिका की जो है उसके स्पोक्स पर्सन बना देते हैं, और वो टेलीविज़न लेके हर जगह पे जाके जंग के लिए और जंग चले इसके लिए बातचीत करते, लगातार बातचीत करते।
लगातार बातचीत करते हैं।
अगर आप देखें कि मैप जो दिखता है, डॉनबास रीजन जो है उसको लेके लड़ाई थी, क्योंकि वहाँ रूसी बोलने वाले और रूसी नस्ल वाले कह सकते एथनिसिटी लोग के लोग वहाँ बसे हुए हैं। और यूक्रेन का कहना था कि इनको हम कब्जा कर लेंगे और रूसी भाषा को हम यूक्रेन में चलने नहीं देंगे, न कि उनकी कल्चरल आइडेंटिटी को हम बरकरार रखेंगे। ये भी है कि इस वक्त रशियन ऑर्थोडॉक्स चर्च, जिसमें बहुत सारे यूक्रेन के लोग जिसमें जिसके शिरकत करते हैं, उनको कहा किया ये यूक्रेन में इस चर्च की अस्तित्व हम नहीं रखना चाहते हैं।
और ये यूक्रेन युद्ध से पहले की स्थिति भी थी कि यहाँ पर
तो पहले पहले चलने वाली स्थिति उस दोनों चल रहा है, पहले कुछ थी, अब कुछ अभी बढ़ा है इसमें।
जी।
चर्च पे अटैक अभी रिसेंटली हुआ है। पर इस पे अगर देखें तो लाइंस की जो बात चलती है, क्योंकि इस वक्त चर्चा में है सोलेदार, बखमूत, ये जो लाइन की सेवेरिस्क शहर, इनकी लाइन की जो है कि डॉनबास रीजन में, जहाँ पर हमने पहले भी कहा कि जो लाइन है उस पर डोनेट्स्क शहर के सामना वाला हिस्सा जो है, यूक्रेन का जो लगवा हिस्सा है, वहाँ पर बहुत सारे फोर्टिफिकेशंस है।
जी।
तो रूस वहाँ सामने से उसको अटैक नहीं कर सकता, डॉनबास के मिलिशियाज भी सामने से उसे अटैक नहीं कर सकता। इसीलिए पीछे से बखमूत, सोलेडार, सेवेरिस्क जो शहर है उसकी सप्लाई लाइन जो जाता है इसको सप्लाई करने के लिए, उसमें एक सोलेडार शहर का पतन हुआ है, पंद्रह किलोमीटर दूरी पे है वो बखमूत से। बहुत सारे अंडरग्राउंड उसको सॉल्ट कैवर्न्स है जिस पे बहुत सारे लोग रह सकते हैं। इसीलिए मारियापोल जैसे अंडरग्राउंड को क्लीन क्लियर करने में वक्त लगा था, लग रहा था, यहाँ भी शायद वक्त लगेगा।
जी।
तो लगता है सोलेडार का पतन हुआ है, रूस ने उसको, रूसी फोर्सेस ताकतें, डॉनबास के लोगों की ताकतें वहाँ पहुँच गई है।
मतलब रूस रूस की ताकतें वहाँ पर काबिज हुई हैं।
और इसके साथ बखमूत की स्थिति, जिसको आर्टिमोवॉस कहते हैं रूसी में और यूक्रेन उसको बखमूत कहती है, तो उस वो लड़ाई इस वक्त चल रहा है। सेवेरस्क ऊपर है तो वो भी उस लाइन के हिस्सा है एक हिसाब से। पर लाइन जब टूट जाता है तो ये भी संभावना होता है पीछे से फोर्सेस आगे बढ़ सकते हैं। मतलब डॉनबास की जो फोर्टिफिकेशंस है तो रूसी फोर्सेस उसके पीछे पहुंचने की संभावना है।
हम्म।
पर ये छोटी सी
मतलब डॉनबास इलाके को जिस तरह से उन्होंने पूरा का पूरा पहरेदारी में रखा हुआ है जी, बमबारी कर रहे हैं, जी।
जिस पर बमबारी कर रहे हैं वहाँ से, वो जो जो चीज़ें है। पर सवाल ये है कि ये मैं इसीलिए कह रहा हूँ, मिलिट्री सिग्निफिकेंस ये क्या है नहीं है, ये तो अखबार हर तरह के बयां कर रही है, तो उस पर हम जाना नहीं इसलिए चाहते कि हमारी जो आपने कहा ना कि हमारे वहाँ पर कोई रिपोर्टर है, ना कि हमारी खुद की इस तरह का मिलिट्री एक्सपर्टीज़ कोई है जिस क्लिक में जो इस चीज़ का चर्चा कर सके। पर ये दुनिया मान रही है कि बखमूत का अगर इससे गिरता है तो एक भारी रूस के लिए एक जीत होगी और डॉनबास की स्ट्रेटेजिक जो स्थिति है इस वक्त वो बदल सकती है। हो सकता है कि रूस की फोर्सेस अगर इस तरह और भी लाइन तोड़ के चले तो डॉनबास के जो हिस्सा इस वक्त उनके कब्जे में नहीं है, शायद वो उनके कब्जे में आ सकता है। पर ये एक महीना पंद्रह दिन बीस दिन में होने वाला नहीं है। ये तो इसे कहते हैं स्लॉग है, माइल किलोमीटर बाय किलोमीटर ये लड़ाई चलेगी, लंबी चलेगी, क्योंकि फोर्टिफाइड एरिया से ये पूरे इसको बहुत पहले से 2014 मिन्स्क के बाद इस इलाके को पूरा फोर्टिफाई किया है पिछले सात आठ साल में।
बहुत बहुत लंबी बहुत लंबी
तो अमेरिका नेटो की पूरी यहाँ पर क्या कहेंगे खर्चे से लेकर मिलिट्री जो ये किया है, सजावट है इसकी, सजावट है इसकी, उसको तोड़ना इतना आसान नहीं होगा।
पूरे हथियार पूरे हाँ।
इसीलिए रूस उसको 11 महीने बाद इसको तोड़ने की इस वक्त कोशिश कर रहा है।
जी, दूसरा सवाल जो उठता है, क्योंकि लगातार जो खबरें आ रही हैं कि मिसाइल हमले हो रहे हैं, जेलेंस्की अपनी तरह से बयान देते हैं, तो क्या आपको लगता है कि 11 महीने बाद इस युद्ध में एक क्वालिटेटिव चेंज, यानी इसके स्तर में, इसके स्टाइल में कुछ तब्दीली आएगी? क्योंकि जेलेंस्की और पूरा जो यूरोप है अमेरिका सहित, वो वेपन्स की डिमांड हो रही है, लोग कह रहे हैं कि हमें टैंक चाहिए, यहाँ से टैंक चाहिए, वहाँ से टैंक चाहिए, तो क्या हो रहा है? क्या युद्ध में एक क्वालिटेटिव चेंज की आशंका दिखाई दे रही है?
देखिए, क्वालिटेटिव चेंज जो है ये ये है कि लगातार नेटो की जो वेपन्स है यहाँ पर आता रहा, पर वेपन्स किस तरह का वेपन्स आए आएगा उस पर कुछ रुकावट थी कि ये हम भेजेंगे ये नहीं भेजेंगे। तो अभी भी कह रहे हैं डिफेंसिव वेपन्स भेजेंगे, पर हम दूर से मिसाइल हमला करने वाले वेपन्स नहीं भेजेंगे। तो पेट्रियट मिसाइल से घोषणा किया है कि उसके उससे हमारे रूस की जो मिसाइल का हमला हो सकता है उससे शायद बचाव कर देगा यूक्रेन का, पर वो भी एक बैटरी की घोषणा किया गया है। एक बिलियन डॉलर का खर्चा है उसमें, पर एक ही बैटरी आएगा तो एक शहर से ज़्यादा उसको प्रोटेक्ट करने की क्षमता नहीं होगी। तो और क्या दे सकते हैं इस वक्त? चाहिए यूक्रेन को आर्टिलरी चाहिए, शेल्स चाहिए, ये जो चीज़ें इतना ज़्यादा दे नहीं पा रहे हैं।
और टैंक्स की बातें हैं।
एक मिनट, टैंक्स पे आ रहा हूं मैं, पर ये शेल्स और आर्टिलरी की जो डिमांड है वो धीरे धीरे उस तरह से उनकी पूर्ति नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
तो उस उसके बदले, उसकी एवज में इस वक्त कह रहे हैं कि हम आपको पहले जो नहीं दिया आर्म्ड पर्सनल कैरियर्स ब्रैडलीज जो है उसको देंगे, अमेरिका ने कहा है, और जर्मनी वगैरह से कह रहे हैं कि आप टैंक्स भी दें।
अमेरिका।
लियोपोल्ड टू टैंक्स की बात हो रही है, पुरानी टैंक है पर जर्मनी की जो उसका बनाता है उसने कहा हमें एक साल लगेगा पुराने टैंकों को ठीक करके भेजने में, तो एक साल लगेगा कहा है जो जर्मनी ने कहा है।
टू हम्म। एक साल।
तो
तो क्या बाकी दूसरी जगह से इंतज़ाम करेंगे?
तो ये बात चल रही है क्या जर्मनी दूसरे जगह से इसके इंतजाम कर सकती है नहीं, तो उसको रिप्लेस कर देंगे, वो देखनी पड़ेगी क्या है। जर्मनी का डिफेंस मिनिस्टर इस वक्त रिजाइन कर चुकी है, क्यों डिफेंस मिनिस्टर ने रिजाइन किया उसके बारे में खास खबर नहीं है, तो देखना पड़ेगा कि क्या टेंशन इसके लेके हो रहा है। पर इस पर कोई दो राय नहीं है कि वो जो लक्ष्मण रेखा थी, हाँ ब्रिटेन भी चौदह टैंक घोषणा कर चुके हैं, उसमें बड़ी उसकी तारीफ करे जा रहे हैं ब्रिटेन के अखबार में, है तो सिर्फ चौदह टैंक ही।
हाँ, चौदह टैंक जी।
सवाल है कि ये टैंक जब पहुंचेंगे, आर्म पर्सनल कैरियर पहुंचेंगे, उस पर कोई ख़ास फ़र्क पड़ेगा कि युद्ध का? मेरे हिसाब से तो नहीं।
और अमेरिका का एक भारी टैंक की भी डिमांड है।
पर पर वो भारी टैंक वगैरह इस तरह के जंग में कितना भेजेंगे, उस पर कितना ट्रेनिंग होगा, वो कितना कामयाब होगा। आज के तारीख पे टैंक्स मिसाइल्स के जो होते हैं उसकी शिकार बड़े आसानी से बन जाते हैं। टैंक्स कितना सफल होंगे नहीं होंगे मिलिट्री एक्सपर्ट्स बताएंगे, पर लग नहीं रहा टैंक से बहुत फ़र्क बहुत फ़र्क पड़ने वाला है जंग की। इस वक्त जो है आर्टिलरी की लड़ाई है, जिसको कहते हैं आर्टिलरी is king. तो राजा इस वक्त युद्ध में, यूक्रेन रूस के युद्ध में आर्टिलरी ही चल रहा है, तो उसको देखते हुए मुझे नहीं लगता कि कोई ख़ास फ़र्क आने वाला है 100-200 टैंक से।
हम्म।
ये तो आपका ब्रैडली कैरियर से तो ये तो बहुत पुरानी चीज़ें हैं, इससे बहुत फ़र्क युद्ध में पड़ने वाला नहीं है। सवाल ये है कि युद्ध कौन कर रहा है, किसके लिए कर रहा है, यूक्रेन को ये सवाल पूछनी चाहिए।
और मुझे लगता है कि उसमें अब कोई पर्देदारी भी नहीं रही। यूक्रेन के खुद जो मंत्री हैं, रक्षा मंत्री, डिफेंस मिनिस्टर, जिस तरह से वो कह रहे हैं कि भाई हम आपके लिए, नेटो के लिए खून और पसीना बहा रहे हैं, पैसा और वेपन्स आपको देने होंगे। तो मुझे ये लग रहा था कि प्रबीर, जिसको हम शुरू से बोल रहे थे, ग्यारह महीने हो गए हैं हमें इसे कवर करते करते, पहले दिन से शायद इकलौता ऐसा प्लेटफॉर्म होगा, न्यूज़ प्लेटफॉर्म, जो लगातार बोल रहा था कि पर्दे के पीछे से जो नेटो की शक्तियां हैं, जो अमेरिका है, शायद आज की तारीख में बहुत खुलकर सब सामने आ गया है।
हाँ, इसमें पर्दा रहा नहीं है और दुनिया इसीलिए बहुत ज़्यादा इस पर शिरकत करने के लिए तैयार नहीं है। यूरोपियन यूनियन जो नेटो का पार्ट है इस वक्त, वो और अमेरिका, यही मूल शक्ति है जो इस लड़ाई को चला रहा है यूक्रेन के तरफ से। और बिना इस हथियार, बिना पैसे यूक्रेन युद्ध चला नहीं सकता, सभी जानते हैं। और यूक्रेन के रक्षा मंत्री का जो आपने कहा, ये चीज़ तो साफ है, हम कह रहे हैं बहुत पहले से। रक्षा मंत्री साफ कहा कि खून और पसीना हम बना रहे हैं, पैसा और आर्म्स तो आपको देना ही, हथियार तो आपको देना ही पड़ेगा।
हथियार आप देंगे।
तो ये भी कहा, आपके लिए हम लड़ रहे हैं, खून और पसीना देके तो आपको तो आर्म्स और पैसा तो आपको देना ही पड़ेगा।
हम्म। लेकिन संयुक्त राष्ट्र का ये कहना रूस के खिलाफ, वो भी एक मतलब संयुक्त राष्ट्र कुछ तो अपने स्थिति की, अपने प्लेटफॉर्म की गरिमा रखता, उसने सीधे सीधे रूस को निशाने पर लिया।
नहीं देखिए तो बहुत साल से ले रहा है तो नई बात है नहीं, तो सो, बहुत सोवियत यूनियन के ज़माने से तो है कि रूस हमारे क्रॉस हेयर्स में है, उसको ख़त्म करना है तो वो तो चल रहा है। खात्मा तो कर ही दिया था येल्सिन के ज़माने में। उनका ये इरादा था कि पूरा रूस को तोड़ के अलग अलग हिस्से कर दे जिसकी अलग अलग कब्जा कर लेंगे, पर वो हुआ नहीं क्योंकि रूस का स्टेट जो है उसने फिर एक एक कहते सकते पुनरुत्थान कहें, फिर उसने उठ खड़ा हुआ, कम से कम आपका उत्पादन जो एनर्जी है उसको उसने स्टेट का हाथ में दे दिया, तो उसके आज जाते नहीं है, पर रूस कमज़ोर नहीं है। मिलिटरीली किसी ने आज टिप्पणी मैं पढ़ रहा है, टिप्पणी किया है, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है क्योंकि लैंड वॉर लड़ सकता है। उसके बाद न्यूक्लियर मिसाइल्स उतना ही है जितना अमेरिका के पास है, शायद उससे उन्नत मिसाइल मिसाइल्स है। तो ये देखते हुए ये अगर कल्पना अमेरिका की है कि रूस को एकदम गिरा देंगे और रूस का डिफीट हो जाएगा, जो बाइडेन बाइडेन कह रहे हैं कि डिफीट ऑफ रशिया, ये होने वाला नहीं है।
नेस्तनाबूद हो जाएगा, हाँ, जो बाइडन कह रहे हैं।
अगर कोई बहुत बड़ा परिवर्तन हो तो अलग बात है, दिख नहीं रहा है क्योंकि रूस इकोनॉमिक वार को झेल लिया है और इकोनॉमिक वार को जो झेल नहीं पा रहा है वेस्टर्न यूरोप है और उसे काफ़ी असंतोष लोगों का है।
जी।
तो ये कितना दूर तक अमेरिका और यूरोपियन यूनियन इसको चला पाएगा, जिसको मैं कोर नेटो मानता हूँ, वो कितना दूर तक चला पाएगा ये डिपेंड करेगा उनकी आर्थिक स्थिति क्या है, ख़ासतौर से यूरोप में, और यूरोप की जनता इसको कितने दिन इस बोझ को अपना पेट बांध के चलाएगा, ये देखने की बात है।
<laughs> तो मैं आपसे भविष्यवाणी तो नहीं, लेकिन मैं आपसे ये ज़रूर जानना चाहूँगी, क्योंकि जो संकेत दिख रहे हैं, युद्ध खत्म होने के आसार नहीं और शांति की तो कहीं से कोई पहल नहीं।
देखिए, जल्दबाजी में ये जल्दी में तो ख़त्म नहीं होने वाला, कोई दो राय नहीं है। बीच बचाव बीच बचाव करने का स्थिति में कौन है आज, कौन है जो दोनों तरफ से बात कर सकता है, वो भी कोई नहीं है।
नहीं, एक साल बाद हम ये कह रहे हैं,
उस तरह की शक्तियाँ जो आपका सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद वो इंडिया नॉन अलाइंड वर्ल्ड था, एक इजिप्ट, इंडिया, सुकार्नो इंडोनेशिया में, टीटो, ये जो दुनिया थी कम से कम,
जो पूरा गुटनिरपेक्ष आंदोलन था अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे।
हाँ, तो वो इस वक्त नहीं है, सब अपना हिसाब से कर रहे हैं। इसको देखते हुए वो स्थिति नहीं है कि कोई बीच बचाव कर सकता। और अब देख सकते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का भी कोई रोल इस तरह से है नहीं। देखिए, जब जनता जिस देशों में लड़ाई चल रही है, जब तक जनता उस लड़ाई के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएगी तब तक लड़ाई चलता रहेगा, ये हकीकत है। ये चाहे अफगानिस्तान हो, चाहे वियतनाम हो, हर जगह पे यही हुआ, चाहे इराक हो तो, तो हर जगह पे ही हुआ है।
जी। इराक हम्म।
सवाल है कि अंदरूनी स्थिति यूरोप में और अमेरिका में क्या होगा और रूस में क्या होगा, इसका इसके ऊपर यूक्रेन की लड़ाई टिकी हुई है इस वक्त, तो इसीलिए उसको देखना पड़ेगा।
जी। दूसरा सवाल मेरा लातिन अमेरिकी देश पेरू को लेकर है। उस पर हम पहले भी चर्चा कर चुके थे। पेद्रो जब जीते थे तब भी हमने चर्चा की थी और उस समय भी मुझे याद है कि आपने आशंका जताई थी उनकी लीडरशिप क्वालिटी को लेकर। आज इमरजेंसी में है पेरू। क्या लगता है क्यों ऐसी स्थिति में पहुँचा और क्या निकल पाएगा पेरू?
देखिए, पेड्रो कास्टियो को जब उन्होंने हटाया और एक गलत कदम उन्होंने उठाया था कि उन्होंने इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी थी, उसका जो है एक्सेप्टेबिलिटी जब उनके पास असेंबली, पार्लियामेंट जिसको कहेंगे, उसका सपोर्ट नहीं था तो वो नहीं हो नहीं सकता था। तो पेड्रो कास्टियो को हटाया ये अलग बात है, पर सवाल है इसके बाद क्या हो। तो इस इन्होंने कहा है कि टर्म हम चलाएंगे, जो अभी प्रेसिडेंट बने, जीते नहीं, उसको तो प्रेसिडेंट चुना गया है, असेंबली वो जो जो उनकी असेंबली है उससे, पार्लियामेंट की है उससे चुना गया है।
जीत के आए हैं, हाँ जी। चुना गया हम्म।
तो उन्होंने कहा कि हम टर्म निभाएंगे, टर्म के बाद होगा। इसके बाद जब काफ़ी असंतोष ज़ाहिर हुआ, लोगों ने असंतोष जाहिर किया, तब उन्होंने कहा कि दो साल बाद करेंगे चुनाव। तो लोगों का कहना है कि हम पेड्रो कास्टियो को इस तरह हटाने के खिलाफ है, पर हम चाहते हैं ठीक है आपने हटा दिया, अभी चुनाव कराइए। इसके ऊपर गोलियां चल रही है, लोग मरे मरे जा रहे हैं, बड़े पैमाने पे गोलियां चलाई गई है आम जनता पे जो सड़क पे आए हैं, ये कह के कि पेड्रो कास्टियो को हटाना गलत था, अभी चुनाव कराओ। देखिए, अभी चुनाव का जो सवाल है ये हटने वाला नहीं है, क्योंकि आपने एक हिसाब से तो कॉन्स्टिट्यूशनल कू कर दिया, प्रेसिडेंट को हटा दिया। तो अब जब सही तरीका तो यही है कि अब जनता के पास जाइए।
हम्म हम्म।
अब जनता की तरफ से जब डिमांड आ रही है कि चुनाव कराओ, तब आप उन पे गोली चला रहे हैं।
और आपको डर लगा हुआ है कि आपको जो सत्ता मिली है वो चली जाएगी आपके हाथ से।
नहीं, वो ठीक है, पर वो तो सब जो सत्ता में होते हैं उनके डर होता ही, पर गोली चला के लोगों को मास स्केल पे हत्या करना, जो तस्वीरें आ रही है कि भीड़ के अंदर गोली चलाई जाए, भीड़ के ऊपर गोली चलाई जा रही है, ये कोई तरीका नहीं है कि इतना बड़ा जो कदम आपने लिया है कि प्रेसिडेंट को हटा दिया, प्रेसिडेंट को आपने जेल में भेज दिया, इसके बाद आप कह रहे हैं चुनाव बाद में कराएंगे और उसको डिमांड करने जब आएंगे लोग तब उस पर गोली चलाएंगे। तो ये एक एक तरफ से आपकी कॉन्स्टिट्यूशनल कू को इलेजिटिमेट घोषित करता है जन दुनिया के सामने, अपनी जनता के सामने। तो मेरे ख्याल से पेरू कि ये रास्ता जो है हो सकता डिक्टेटरशिप की तरफ चले, ये जो चल रहा है एक हिसाब से, तो वो बहुत दुखद होगा।
हम्म। बेहद दुखद होगा वो भी। हम्म।
ये तो पेरू बहुत छोटा मुल्क है, बहुत बड़ा मुल्क नहीं है।
जी।
लैटिन अमेरिका को जो धारा है इस वक्त उस दिशा में नहीं जा रही है कि मिलिट्री कू, कॉन्स्टिट्यूशनल कू करके बहुत देर से इसको चला पाएंगे। तो मेरे ख्याल से सूनर रादर देन लेटर अच्छा सबके लिए ही होगा कि जल्दी इसके लिए चुनाव की घोषणा करे और चुनाव में, चुनाव के मैदान में टेस्ट करे कौन कितने पानी में है।
हम्म। चुनाव हो जाए। जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। एक बात बहुत साफ है कि युद्ध एक बार शुरू होता है, शुरू करना तो आपके हमारे तमाम देशों के हाथ में होता है, लेकिन बंद करना शायद उन देशों की जनता के हाथ में ही होता है। और बहुत लंबा प्रोसेस है, बहुत लंबी प्रक्रिया है और अमन की शक्तियां लगातार दुनिया में कमजोर हो रही हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि युद्धोन्माद में फंसे बगैर मानवता के बारे में सोचना, बात करना, अमन की बात करना। और आपसे अपील है कि आप देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक पड़ताल दुनिया भर की, ताकि अमन की आवाज तेज हो, मजबूत पत्रकारिता तेज हो। शुक्रिया।